हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल the NEXT LEVEL में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम SSC GD से संबंधित कुछ बातें करने वाले हैं और आपको क्या समझाने वाले हैं, तो आज की वीडियो में तीन बातें हम करेंगे। पहला तो इसका FORM FILLUP के बारे में, दूसरा इसका एग्ज़ाम कब हो सकता है और तीसरा एक्सपेक्टेड cut off के बारे में। ये तीनों ही चीज़ें हर एस्पिरेंट जो इस बार FORM FILLUP करने वाला है उसके मन में ये सब चल रही हैं। तो आज है 16 अगस्त और कल यानी कि 17 अगस्त से FORM FILLUP होने की पूरी संभावना बताई जा रही है, क्योंकि पिछले बार भी दो डेट्स आए थे और साइट में प्रॉब्लम होने के कारण उसे कैंसिल करके डेट आगे बढ़ा दिया गया। तो इस बार भी कुछ ऐसा हो ना हो, जब तक अब कल नहीं आ जाता और फिर से FORM FILLUP के लिए हम ट्राई नहीं कर लेते, कुछ पता नहीं चल सकता है। तो 17 तारीख से पहले 14 तारीख से यानी कि आज से दो दिन पहले से एसएससी ने एक पीडीएफ जारी किया था और उसमें कहा गया था कि अब आपको दो चरण में फॉर्म फिलअप्स करने हैं, यानी कि सबसे पहले आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है और सेकेंड टाइम दूसरे बार में यानी कि 17 तारीख से आपको ऑनलाइन FORM FILLUP करना है और वो वन टाइम रजिस्ट्रेशन आपको 14 तारीख से एक्टिवेट हो चुकी है। तो बहुत से बच्चे कंफ्यूज हैं कि ये वन टाइम रजिस्ट्रेशन क्या है। तो जो बच्चे एसएससी का एग्ज़ाम इससे पहले कभी भी दे चुके हैं तो वो इस बात को जानते होंगे, और जो नहीं दे रहे हैं, जिन्होंने इससे पहले नहीं दिया और ये पहला उनका अटेम्प्ट है एसएससी के एग्ज़ाम में, तो उनके लिए मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। एसएससी अब क्या करता है कि एक बार FORM FILLUP करवाता है और आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जाएगा और वही रजिस्ट्रेशन नंबर आप जितनी बार भी एसएससी के फॉर्म्स फिलअप करोगे वही रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यूज़ करना है। तो जो लोग इससे पहले एग्ज़ाम दे चुके हैं एसएससी का कोई भी एग्ज़ाम, इवन वो एमटीएस का हो या वो सीएचएसएल का हो या कोई भी, या इससे पिछली बार आपने अगर एग्ज़ाम दिया था जीडी का, तो वही आपको यूज़ करना। और अगर आप same name, date of birth, email ID, mobile number के साथ अगर अप्लाई करने का कोशिश करोगे तो आपको नोटिस आएगा कि you have already registered, तो आपको फिर उसी मेल आईडी से ओपन करना होगा, फॉरगेट करके भी आप उसे प्राप्त कर सकते हैं। तो ये तो रही वन टाइम पासवर्ड की, और 17 तारीख से FORM FILLUP हो रहा है, इसके बारे में भी ये चर्चा की गई थी। तो one time password, one time registration हम कैसे करें, तो इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो चलिए सीधे ऑफिशियल वेबसाइट पे ही चलते हैं। I hope कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड आपको जितने इश्यूज होंगे वो क्लियर हो गए होंगे कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन क्या है। बहुत से लोगों में यही कंफ्यूजन था कि वन टाइम जो रजिस्ट्रेशन है ये क्या है। तो अगर आप एक बार अप्लाई कर देते हैं तो ये आपको कंटिन्यू आगे के जितने भी एग्जाम्स होंगे एसएससी के वो आपको हेल्प करेगा बार बार रजिस्ट्रेशन ना करने से और बेसिक इन्फॉर्मेशन बार बार ना डालें। सब नाम, पिताजी का नाम, ईमेल आईडी, ये सब चीज़ें तो आप चेंज करते नहीं हो, तो ये सब चीज़ें आपको हमेशा फिक्स रहेंगी। आप जैसे ही ईमेल आईडी, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालोगे, आपके सामने सारी इन्फॉर्मेशन खुल के आ जाएंगे। और कुछ या जैसे आपको एड्रेस फिर से डालना पड़ सकता है, अपना फ़ोटो फिर से डालना पड़ सकता है और अपना ईमेल आईडी या फिर हो सकता है कि अपना सिग्नेचर, ये सब चीज़ें फिर से डालनी पड़ सकती हैं। और जिस फॉर्म पे आप अप्लाई कर रहे हैं वो चीज़ आपको जो प्रेफरेंस होती है वो चीज़ें डालने को पड़ सकती हैं। तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन के ये फ़ायदे होते हैं। तो चलिए सीधे मैं अभी आपको लेके चलता हूँ ऑफिशियल वेबसाइट पे, क्या जानकारी है वहाँ से। तो देखिए ये हम आ गए हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे, S S C dot N I C dot in के वेबसाइट पे आ गए हैं। और यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड में login user name registered email ID, तो ये उन लोगों के लिए है जिनका रजिस्ट्रेशन पहले से हो चुका है। तो अगर आप यहाँ से ओपन करेंगे तो आपके सामने जो पोस्ट खुल के आएगा वो सीधे अप्लाई का आएगा। लेकिन अगर आपने नहीं करा हुआ है तो आप यहाँ पे देखें लॉगिन के नीचे फॉरगॉट पासवर्ड और उसके नीचे रजिस्टर्ड नाउ का एक ब्लू कलर का आपको रजिस्टर्ड नाउ लिखा था, आप उसी पर क्लिक कर देना है। तो इस पर क्लिक करते ही आपके सामने एक पेज खुल के आएगा और वो पेज जो खुल के सामने आएगा वो रहेगा आपको जो रजिस्ट्रेशन करना है तो उससे रिलेटेड जो जानकारी आपको भरनी है, जैसे आपका नाम, आपके पिताजी का नाम और भी वगैरह वगैरह। तो पहले हम देख लेते हैं कि क्या-क्या वहाँ पे आपसे मांगा जा रहा है। तो अब हम आ गए हैं जो रजिस्ट्रेशन साइट है, जो रजिस्ट्रेशन पेज है उस पर आ गए हैं। तो देख लीजिए आपको क्या-क्या यहाँ पे लिखा हुआ है। तो क्या है, डू यू हैव आधार, तो इसे आपको यस और नो में करना है या अप्लाई किया हुआ तो आधार नंबर डाल दीजिए, वेरीफाई आधार नंबर कर लीजिए। और इस तरह से कुछ आईडी आपको यहाँ पे डालना है, कोई एक आईडी तो आपको डालना होगा। उसमें आप क्या डाल सकते हैं ये भी देख लीजिए। तो यहाँ पे आप ड्राइविंग लाइसेंस डाल सकते हैं, एम्प्लॉयर आईडी कहीं अगर आप काम कर रहे हैं तो डाल सकते हैं, पैन कार्ड डाल सकते हैं, पासपोर्ट डाल सकते हैं, स्कूल कॉलेज आईडी डाल सकते हैं, वोटर आईडी कार्ड डाल सकते हैं। तो ये सब चीज़ें आप यहाँ पे डाल सकते हैं। चलिए आगे देख लेते हैं। और यहाँ पे आपको अपना नाम वेरीफाई करना है और अपना जो भी चीज़ आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, नाम, अगर कभी नाम चेंज किया हो तो father's name, mother's name, etcetera etcetera, यहाँ पे काफ़ी चीज़ें आपको भरने के लिए कहीं जाएंगे। और इसके जैसे आपको ढेर सारे जी, जैसे कि additional details, contact details, other details, यानी कि काफ़ी कुछ आपसे मांग लिया जाएगा ताकि एग्जाम के समय FORM FILLUP करते हुए एसएससी की तरफ से काफ़ी बढ़िया ये कदम मैं मानूंगा, क्योंकि बहुत लंबा डिटेल जो फिल करना होता है उससे इन्होंने मुक्ति दिलवा देगी एक बार। अगर आप एक बार FORM FILLUP कर देते हैं तो ये बहुत सारी चीजें आपको फिल नहीं करनी है, एक बार आप डाल दो, उसके बाद अगर कुछ चेंज करना है तो फिर चेंज का ऑप्शन रहेगा, और नहीं तो आप उसे उसके साथ कंटिन्यू कर सकते हो। जैसे अगर आपका मोबाइल नंबर चेंज नहीं हुआ है तो आप उसी मोबाइल नंबर के साथ कंटिन्यू कर सकते हो या और भी डिफरेंट डिफरेंट चीजें। और अगर आप इसे कंप्लीट करोगे तो उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे, आपके ईमेल आईडी पे एक मैसेज आएगा और उसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और एक पासवर्ड भी रहेगा जो फोर डिजिट का रहता था। इससे पहले फोर डिजिट का रहता था, इसमें क्या चेंजेस किए गए हैं वो तो मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन फोर डिजिट का रहता है। और अगर आप भूल गए हैं तो आपने देखा था कि उसके नीचे फॉरगॉट फॉरगॉट रजिस्ट्रेशन नंबर का भी कॉलम था, आप उस पर क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिर से प्राप्त कर सकते हो। उसमें आपको ईमेल आईडी डालना है और ईमेल आईडी पे आपको फिर से एक मेल आ जाएगा जिससे आप अपना पुराना जो आप भूल गए हैं वो भी आप प्राप्त कर सकते हैं। और इसे करने के बाद आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे और अप्लाई नाउ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ये देखिए सीजीएल सीएचएसएल यानी कि जो भी एसएससी जितने भी फॉर्म्स निकालती है वो सब के लिस्ट आपके सामने आ गए हैं और जिसमें भी आपको फिलअप करना है, तो फिलहाल आपको कांस्टेबल जीडी फिल करना है तो कांस्टेबल जीडी पे आप क्लिक करेंगे। और अभी जैसा कि आप जान रहे हैं कि आज सत्रह तारीख नहीं है, तो जैसे ही सत्रह तारीख होगा यहाँ पे एक पेज आपको खुल के सामने आ जाएगा और उस पेज पे फिर आप अपना FORM FILLUP कर सकते हैं। तो ये तो रही FORM FILLUP से लेके जानकारी। अब बात कर लेते हैं एग्जाम से रिलेटेड जानकारी कि एग्जाम होने की संभावना कब है। तो आप सबने नोटिस पढ़ा ही होगा, तो ऐसा किसी भी प्रकार का बात कि एग्जाम कब होगा ये जानकारी नहीं बताई गई थी एसएससी के द्वारा, लेकिन हम एक अंदाजा लगा रहे हैं कि एग्जाम कब हो सकता है कब नहीं हो सकता है। तो जैसा कि अभी जितने भी ऑनलाइन एग्जाम हो रहे हैं इन्हें टीसीएस कंडक्ट करवाता है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, जिसके लिए बहुत सारे ion digital online exam centre halls बने हुए हैं, चाहे वो बैंक का एग्जाम हो, एसएससी का एग्जाम हो या फिर रेलवे का एग्जाम हो, ज्यादातर एग्जाम्स इसी में होते हैं। इसके अलावा नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ज्यादा हो जाने के कारण कभी कभार एग्जाम्स आपको किसी स्कूल्स में या अदर टेक्निक किसी इंस्टीट्यूट्स में भी होते हैं। तो इस कारण से रेलवे के भारी वैकेंसी जो अभी चल रही है, अभी रेलवे के तीन एग्जाम्स होने हैं। एक तो अभी एएलपी एंड टेक्नीशियन का एग्जाम चल रहा है, उसके बाद ग्रुप डी का एग्जाम होना है और उसके बाद आरपीएफ का एग्जाम होना है। तो इन तीनों में जो उम्मीदन समय लगाया जा रहा है कि वर्ष 2018 जो है ये खत्म हो जाएगा, और हो सकता है तो इवन मिड दिसंबर से, यानी कि दिसंबर आधा तो खत्म हो ही जाना है, उसके बाद से आपका एग्जाम का डेट अनाउंस हो सकता है। तो अगर आप अंदाजा लगाते हैं कि एग्जाम कब हो सकता है तो ये दिसंबर आपका चला जाएगा। और दिसंबर में क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि सारा अगस्त और सितंबर तो आपको FORM FILLUP में लग जाना है, SSC GD के ही FORM FILLUP में लग जाना है और उसके बाद फिर वो उसे एक या डेढ़ महीने में वेरीफाई करेंगे और तब तक आपको रेलवे के एग्जाम्स भी खत्म हो जाएंगे और उसके बाद ही आपको एग्जाम्स स्टार्ट होंगे SSC GD के। और जहां तक उम्मीद ये भी लगाया जा रहा है कि इवन अप्रैल से पहले आपको रिजल्ट आ जाए और मार्च अप्रैल से पहले रिजल्ट आ जाएगा और आपको जल्द ही दौर की अनाउंसमेंट भी हो जाएगी, क्योंकि एक अंदाजा ये भी लगाया जा रहा है कि लोकसभा चुनाव होने हैं 2019 में, तो उससे पहले ये अपनी आधी फॉर्मेलिटी कंप्लीट कर लेगा, क्योंकि फिर लोकसभा चुनाव में जब उसके प्रचार शुरू हो जाएंगे तो फिर कोई काम नहीं हो, हो पाता है, सारे के सारे काम ठप हो जाते हैं, जो कि बहुत बड़ी आयरनी है हमारे देश की। तो उस पर ध्यान नहीं देना है। तो आपका मेन जो मेन फोकस है वो एग्जाम का है। तो एग्जाम में आपको फिलहाल अभी से चार महीने मिल जाएंगे, तो आप जम के प्रैक्टिस कर सकते हैं। और रही बात की एग्जाम पास करेंगे तो एग्जाम पास करने के लिए तो कई cut off भी चाहिए, तो इसके बारे में भी हम जान लेते हैं। हम इसे कंपेयर कर लेंगे पिछले साल जो cut off गए थे उससे, तो ये भी चीज हम देख लेंगे। तो चलिए आगे हम cut off भी देख लेते हैं कि कितना नंबर लाने पे आप खुद को श्योर कर सकते हैं अगले लेवल के। यानी कि सबसे पहले तो सीबीटी एग्जाम होने वाले हैं, पिछली बार सबसे पहले दौर हुए थे और उसके बाद फिर एग्जाम्स हुए थे, लेकिन इस बार चेंजेस के साथ आया है और पहले एग्जाम है और उसके बाद आपको दौड़ रखी, उसके बाद आपको दौड़ रखी गई है। तो दौड़ बाद में है, तो यानी कि जो बच्चे पढ़ाई नहीं करते हैं, सिर्फ दौड़ने पे ही ध्यान देते हैं, तो उनके लिए इस बार राह थोड़ी कठिन होने वाली है, वो पहले ही छट सकते हैं। तो इसीलिए पढ़ाई भी जरूरी कर दी गई है। तो चलिए पहले cut off के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों cut off हम किस तरह से बताने वाले हैं पहले आप ये समझ लें। बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स में cut off काफ़ी क्लोज रहते हैं, किसी में एक या दो नंबर का ही गैप रहता है। तो इन सब जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उसको हमने एक जगह कर दिया है और इस तरह करने के बाद करीब करीब चार यहाँ पे ग्रुप बने हैं। तो उन चारों ग्रुप में क्या cut off जा सकते हैं मेल और फीमेल के, उसे हम जानेंगे। और ये cut off हमने जैसे कि इस बार सीट अप्रॉक्स 54,000 के आसपास आई हुई है और हो सकता है कि उसे बढ़ाया भी जाए, क्योंकि इसे भी कुछ न्यूज़ आ रहे थे कि हो सकता है कि कट वैकेंसीज को एक्सटेंड किया जाए, जो कि 72,000 तक जा सकता है। तो आपको 72,000 नहीं लेना है, 54 के आसपास ही लेके चलिए। तो ऐसा नोटिफिकेशन में बोला गया था कि 10 टाइम्स लड़कों को सेलेक्ट किया जाएगा सीबीटी में। तो 10 टाइम्स यानी कि five lakhs forty thousand students इसमें सेलेक्ट होंगे और फिर उनका फिजिकल टेस्ट होगा। तो इस तरह से इनको देखते हुए, साथ ही पिछली बार जो टेस्ट हुए थे, जो क्वेश्चंस के लेवल थे, उसको देखते हुए हमने ये प्रिपेयर करा है। तो देख लेते हैं, सबसे पहले जो सबसे लोएस्ट cut off जहाँ के जाते हैं वो है केरल, दमन और दीव, अंडमान निकोबार, मेघालय, सिक्किम, गोवा, अरुणाचल प्रदेश, दादर नगर हवेली, मिजोरम, तमिलनाडु, पुदुचेरी। अगर आप इन स्टेट्स से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए cut off रहने वाला है इकतालीस से छियालीस अगर आप मेल हैं, और फीमेल के लिए पैंतीस से चालीस। ये हो सकता है कि आपको कम लगे, लेकिन इन स्टेट्स में पिछली बार भी इसी तरह से cut off काफ़ी लो रहे थे। आगे देख लेते हैं, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, पंजाब, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, चंडीगढ़ और असम। पिछली बार आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के साथ कंबाइंड होके ही cut off आए थे, इसीलिए हम इस बार भी साथ में ही बता रहे हैं। और अप्रॉक्स इस बार भी लगभग लगभग सेम ही रहने वाले हैं, क्योंकि जो भी एग्जाम्स अभी हाल फिलहाल में हुए हैं, इवन बैंक्स के हो या किसी भी फील्ड के हो, एसएससी हो, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के cut off लगभग लगभग सेम ही गए थे, एक या दो नंबर का डिफरेंस था। तो अगर इन सेवन स्टेट्स की बात करें तो यहाँ का cut off पिछले वाले से थोड़ा अप जाएगा, यानी कि मेल्स के लिए 44 से 50 के बीच और फीमेल्स के लिए 40 से 44 के बीच जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं चार स्टेट, हिमाचल प्रदेश, लक्षद्वीप, झारखंड और उत्तराखंड। तो इन स्टेट्स में अगर बात करें तो cut off फिर से थोड़ा सा अप जाएगा और ये cut off होगा पुरुषों में 50 से सत्तावन, पिछली बार एक्यूरेट मैं अगर कहूँ तो चौवन गया था, और महिला की बात करें तो 45 से ये 50 के बीच हो सकता है। नेक्स्ट देख लेते हैं और आखिरी जो हमारा स्लाइड है कि बिहार, दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और हरियाणा, जो कि रेड अलर्ट जोन आप इसे कह सकते हैं। ये छः जो राज्य हैं, जो स्टेट हैं, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा cut off हाई रहता है। पहली बात तो यहाँ पे आबादी भी थोड़ी ज़्यादा है और ख़ास करके बिहार में, यूपी में, और यहाँ पे बहुत सारे कोचिंग संस्थान हैं जो फोकस इसी पे करते हैं कि कैसे भी डिफेंस में जॉब लेनी है। तो इस कारण से यहाँ पे इनका cut off, और इवन किसी भी आ, सरकारी नौकरी का हो, बैंक हो, एसएससी हो, रेलवे हो, आपको इन जगहों पे cut off हमेशा हाई मिलेगा। तो इन सब का cut off इस बार भी हाई ही रहेगा। तो देख लेते हैं, एक्सपेक्टेड cut off आपको 55 से 60 के बीच जाने वाला है और महिलाओं के लिए 50 से 56। पिछली बार भी अप्रॉक्स 60 से 2 या 3 नंबर के कम में ही रहे थे, 55 से 60 के आसपास ही रहे थे पिछले बार भी। किसी किसी में हो सकता है कि चौवन या तिरपन गए थे, लेकिन ज़्यादातर में 55 प्लस पिछली बार भी गए, गए थे। तो ये हम इस बार भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस बार भी जो एक्सपेक्टेड cut off हैं इन छः राज्यों के इसी के पास रहने वाले हैं। तो दोस्तों ये था SSC GD से रिलेटेड पूरा जानकारी, पूरी तरह से जो भी इसके बारे में है हमने आपको कंप्लीट बता दिया है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि बहुत इन्फॉर्मेटिव ये वीडियो है। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें जो भी FORM FILLUP करना चाह रहे हैं। और अभी से आप पढ़ाई करें, चार महीने का समय है आपके पास, चार महीने में आप cut off पास करने लायक तो नंबर ला ही सकते, क्योंकि इसमें आपको हंड्रेड में हंड्रेड नहीं लाना है, सिर्फ पास मार्क्स लाने हैं, तो पास हो जाइए और फिर आगे का काम अपने आप आसान हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा मैं आपसे अगली वीडियो में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद।